सब्सक्राइब कीजिए dhyeya ias चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा dhyeya ias टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं dhyeya tv पर। हम बात करेंगे डेली कर्रेंट अफेयर्स के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। आइए एक नज़र डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर। सबसे पहले हम बात करेंगे यस बैंक पर। यहाँ यह वही बैंक है जिसकी वजह से पूरे देश में काफ़ी चिंताएं हैं और साथ ही साथ इंडियन इकोनॉमी को लेकर कुछ चुनौतियां नजर आ रही हैं। देखेंगे इस चिंता और चुनौती के पीछे का कारण क्या रहा है, बैकग्राउंड क्या है और वर्तमान कंडीशन क्या है। वहीं जो दूसरी रिपोर्ट होगी वह होगी फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2020 रिपोर्ट। देखेंगे इस रिपोर्ट के क्या मायने हैं, भारत की कंडीशन क्या है और वैश्विक समूह में भारत की डेमोक्रेसी को किस रूप में देखा जा रहा है। आइए एक एक करके इन खबरों को विश्लेषित करते हैं। सबसे पहले हम आरबीआई के रेगुलेशन जो कि यस बैंक पर लगाया गया है इसको डिस्कस करेंगे। यस बैंक प्राइवेट सेक्टर का एक महत्वपूर्ण कारपोरेट बैंक है। कारपोरेट बैंक से तात्पर्य उस प्रकार के बैंक से होता है जो कारपोरेट सेक्टर को प्राथमिक कार्यों की सेवाएं देते हैं। इसका मतलब है कि जो कारपोरेट सेक्टर को लोन वगैरह की ज़रूरत होती है तो जिन बैंकों के पास वो सबसे ज़्यादा जाते हैं या जो बैंक उनको यह कारपोरेट से संबंधित क्षेत्रों की सेवाएं ज़्यादा देते हैं उनको कारपोरेट बैंक के रूप में हम जानते हैं। इसकी स्थापना 2004 में राणा कपूर और अशोक कुमार, अशोक कपूर जैसे व्यक्तियों के द्वारा हुई थी। काफ़ी प्रतिष्ठित नाम है, काफ़ी जो है कि इनका अनुभव भी बैंकिंग क्षेत्र में अच्छा रहा। यह देश का चौथा सबसे बड़ा बैंक है और इसी के साथ साथ इस बैंक के आपको पता चलेगा कि 1000 से ज़्यादा ब्रांचेस हैं। एटीएम की संख्या नहीं बल्कि इनकी ब्रांचेस की संख्या 1000 से ज़्यादा है। चौथा सबसे बड़ा बैंक भी है। अब ये देखिए हुआ क्या है कि यह बैंक जो है कि काफ़ी कुछ चीज़ों के लिए चर्चित रहा। जैसे यह देश का ऐसा निजी बैंक है जिसकी महिला स्पेशल ब्रांच यस ग्रेस के नाम से चलती है, अर्थात एक महिला स्पेशल ब्रांच की स्थापना इसके द्वारा की गई है। सेविंग अकाउंट जिस पर काफ़ी, अ, कम इंटरेस्ट मिलता है, इस पर सबसे अधिक ब्याज देने वाले बैंकों में यह आपका बैंक शामिल था और इसी की वजह से काफ़ी इसने सुर्खियां बटोरी। धीरे-धीरे 2004 से लेकर यह आगे बढ़ने लगा और कभी थोड़ा बहुत अप्स एंड डाउन्स के साथ यह बैंक आगे बढ़ता गया और इस बैंक का जो कंडीशन है यह काफ़ी मजबूत दिखाई देता था। किस रूप में? बाहरी दुनिया को दिखाई देता था और इसी के कारण यह जो बैंक था धीरे-धीरे ऊंचाई पे तो पहुंच रहा था लेकिन अंदर से कुछ खोखला भी हो रहा था। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, थोड़ा सा इंतजार करिए। यह बैंक जो है कि जैसे मैंने बताया कारपोरेट संस्थागत बैंकिंग, कॉमर्शियल बैंकिंग, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग एवं फाइनेंशियल मार्केटिंग का काम देखती है। देखिए मैंने यहाँ पर कहीं नहीं ये लिखा है कि इसका प्राथमिक कार्य सेविंग अकाउंट्स वगैरह अर्थात आम लोगों को भुगतान करना, जमा स्वीकार करना नहीं है।
यह बैंक का काम है, करती भी है, लेकिन इसके प्राथमिक कार्यों में कारपोरेट से जुड़े हुए क्षेत्रों के काम है और इसकी यही जो क्षेत्र है यही इसके लिए घातक भी बन गई। यस बैंक ने एनबीएफसी के साथ बड़ी बड़ी कंपनियों को बहुत बड़ी मात्रा में पैसा दे रखा है, लोन दे रखा है। और यह लोन किस रूप में दिया था? निवेश के लिए, कि इन्वेस्टमेंट के लिए। कि जैसे मान लीजिए एक कंपनी गई और उसने पैसा लिया, और जब पैसा लिया तो उसने कहा कि हम ये प्रोजेक्ट लगाना चाहते हैं। एक मान लीजिए एक कंपनी है ये, और यह यस बैंक के पास आया और इसने कहा कि हमारे पास ये प्रोजेक्ट है, हमको फंडिंग क्या हो सकता है। बैंक ने पैसा दे दिया और यह समझा कि यह जो प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हैं ये प्रोजेक्ट्स चलेगा तो हमें अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा, क्योंकि यह वह बैंक है जो कि अधिक, बहुत अधिक इंटरेस्ट पे करती रही है। इसलिए जो है कि यहाँ पर बड़ी-बड़ी कंपनियां आती हैं लोन लेने के लिए, आसानी से इनको लोन मिलता है। अगर यह बैंक लोन खुद नहीं दे पाता है तो दूसरे बैंकों से लोन दिलवा देता है, यह इसकी बहुत बड़ी खासियत थी। तो हुआ क्या, इसने काफ़ी लोगों को, बड़ी-बड़ी कंपनियों को, जैसे अनिल अंबानी की कंपनी वोडाफोन, एस्सेल ग्रुप, सीसीडी जैसे नाम, डीएचएफसी जैसे नाम जो है कि काफ़ी बड़े-बड़े नाम हैं, इनमें इन्होंने काफ़ी पैसा लगा रखा। लेकिन धीरे-धीरे यह जो पैसा लगाया गया था, जो कि इन्होंने एक इन्वेस्टमेंट के रूप में दिया था या लोन के रूप में दिया था, यह सभी पैसा, अधिक पैसा एनपीए में कन्वर्ट होने लगा। एनपीए का मतलब होता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। इसका मतलब यह है कि देखिए, जैसे मैंने 100 रुपये बैंक से लिया और 100 रुपये जब मैंने बैंक से लिया तो मुझे 100 रुपये भी रिटर्न करने हैं, प्लस इस पर कुछ ब्याज देना है। लेकिन ना तो मैं 100 रुपये दे रहा हूँ, ना मैं ब्याज लौटा रहा हूँ, ऐसे पैसे को बोला जाता है एनपीए। तो यह जो यस बैंक ने जिन लोगों को पैसा दिया वह पैसा एनपीए में कन्वर्ट होने लगा। लोन बढ़ता गया, अर्थात जो लोन दिया गया था, अपारदर्शिता बहुत ज़्यादा थी और घटता कैपिटल। कैपिटल का मतलब है कि जब बैंक से पैसा बाहर जाने लगा और पैसा लौट नहीं रहा है, वापस नहीं आ रहा है, तो इस पर आरबीआई का नियंत्रण कसने लगा। 2018 उसने में, 18-19 में इसने जो अपना बैलेंस शीट जारी किया, इसमें 3277 करोड़ रुपए जो कि एनपीए के थे वह कम दिखाया। इसने दिखाया, इसने 2018-19 में जो रिपोर्ट दी, अपनी बैलेंस शीट बैंक की प्रेजेंट की, उसमें दिखाया कि एनपीए है, लेकिन इतना एनपीए कम करके दिखाया। आप समझ लीजिए यह छोटा मोटा अमाउंट नहीं है। और इन्होंने एनपीए क्यों कम करके दिखाया होगा, जिससे लोगों का भरोसा इस बैंक पर बना रहे, लोग इसमें निवेश करते रहें, लोग यहाँ पर पैसा अपना जमा करते रहें और यह पैसा एनपीए हो चुका था। तो यह वह था जो छुपाया गया। इसके अलावा हजारों करोड़ रुपए एनपीए ऑलरेडी कन्वर्ट हो चुका था।
कुल मिलाकर एनपीए में पैसा कन्वर्ट हो चुका है, अपारदर्शिता नहीं है, बैलेंस शीट में यह झूठ बोल रहे हैं और इसके वजह से आरबीआई ने धीरे-धीरे इस पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया, अर्थात कुछ इनको चेतावनी देनी चालू कर दी। डिपॉजिटर जो इसमें निवेशक हैं उनको धीरे-धीरे आभास होने लगा कि यहाँ से पैसा सुरक्षित नहीं है और वह पैसा अपना निकालने लगे। पहले ही देखिए, मान लीजिए कंपनी के पास टोटल 100 रुपये था, 100 रुपये में 40 रुपये उसने जो है कि पैसा लोन के रूप में दिया था और यह मान लीजिए पैसा इसमें से कुछ मिला कुछ नहीं मिला, हम मान लेते हैं यहाँ पे 15 रुपये, इस 40 रुपये से 15 रुपये एनपीए में कन्वर्ट हो गया। तो साथ ही साथ अब यह देखिए जो पैसा यहाँ पर 15 रुपये कन्वर्ट हो गया ये तो गया ही गया, तो साथ ही साथ यहाँ पर जो बचा हुआ पैसा था, जो लेन देन होता था, उसमें से भी निवेशक अपना पैसा यस बैंक के शेयर बेचकर वापस जाने लगे और जिन लोगों ने बड़े-बड़े, अ, जो है कि यहाँ पे फिक्स कर रखे थे अमाउंट जो है कि जमा कर रखा था, वह जमा पैसा भी अपना निकालने लगे। कुल मिलाकर यह जो 100 रुपये दिखाई दे रहा है, 100 रुपये बचा नहीं, धीरे-धीरे बैंक अंदर से खोखला हो रहा। 2017 में आरबीआई ने यस बैंक पर कड़ी निगरानी जो है कि प्रारंभ की और उसके लिए इन्होंने देखा कि यह जो बैंक है इसके जो फाउंडर रहे हैं राणा कपूर, इनको जो है कि चेतावनी दी गई। चेतावनी किस लिए दी गई कि इन्होंने एनपीए की बात छुपाई, साथ ही साथ अन्य जो गतिविधियां हैं उनको पारदर्शिता नजर नहीं आई आरबीआई को। और आरबीआई ने इनसे कहा कि आप 30 जनवरी 2019 तक आपको पद अपना छोड़ना होगा। इनसे यह जो कहा गया कि आप क्या करिएगा, अपना पद छोड़ दिया। राणा कपूर को तो हटना पड़ा, लेकिन बैंक पहले ही क्या हो चुका था, खाली हो चुका था। बैंक नियमों का पालन ना करने के कारण आरबीआई ने न सिर्फ इनके जो फाउंडर थे इनको पोस्ट से हटा दिया, बल्कि 1 करोड़ रुपए का जुर्माना भी लगाया। आप यह नहीं कह सकते हैं कि बैंक आरबीआई इसको पूरी तरह से नजरअंदाज कर रही थी, लेकिन होता क्या है, बैंकिंग सेक्टर में सामान्यतः यह माना जाता है कि आरबीआई जितना कम हस्तक्षेप करे और जितनी फ्रेश गाइडलाइन का जो है कि पालन बैंक स्वयं कर लें बिना आरबीआई के हस्तक्षेप के, वह उतना ही बैंकिंग सेक्टर के लिए अच्छा होता। तो आरबीआई क्या कर रहा था, वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपना रहा था और इस तरह से जो है कि इस पर जुर्माना भी लगाया गया था। अगस्त 2019 में इस बैंक का जो है कि चूंकि एनपीए बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा था, आरबीआई की रेगुलेशन बढ़ रहे थे, तो मूडीज एक संस्था है, इसने इसकी रेटिंग घटा दी। किसी भी, अ, कंपनी, किसी भी बैंक की जब रेटिंग घटाई जाती है, इसका मतलब है लोगों का भरोसा उस पर कम है, वह निवेश के लिए सुरक्षित नहीं है। धीरे-धीरे लोग और पैसा निकालने लगे शेयर बेचकर, और जिन लोगों ने बड़े-बड़े अमाउंट इसमें जमा किए थे, और धीरे-धीरे यह क्या हुआ, कई तिमाहियों तक यह जो है कि घाटे में चलना लगा, धीरे-धीरे घाटे में चलना लगा और यह जो है कि बैंक बार-बार यह कह रहा था कि वह कई इन्वेस्टर्स के संपर्क में है और वह पैसे की किल्लत से जल्दी ही उबर जाएगा। और उसके लिए कैसे उबर जाएगा कि मान लीजिए बैंक को कह रहा है कि बैंक ने जो पैसा लोन में दिया वो तो एनपीएम कन्वर्ट हो चुका है, लेकिन कई जो निवेशक हैं वह कह, आ, यस बैंक कह रहा था कि हमारे पास कई ऐसे निवेशक हैं जो कई हजार करोड़ रुपए का निवेश यस बैंक में कर सकते हैं, तो जो लोगों का पैसा है वो सुरक्षित है, हम कई तरीके से व्यापार करते हैं, बिजनेस करते हैं, उनसे पैसा आ जाएगा, अर्थात किसी को चिंता करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि आरबीआई को पहले से ही आभास था, लेकिन वह कोई कठोर नियंत्रण इसलिए नहीं अपना रही थी जिससे यस बैंक खुद ही क्या करे, पूरे मुद्दे को सॉल्व करे। लेकिन जब डिपॉजिटर के पैसे डूबने के जैसे संकेत आरबीआई को मिलने लगे, लगा कि कोई ऐसा इन्वेस्टर नहीं है, आरबीआई के सामने किसी ऐसे इन्वेस्टर को यस बैंक प्रेजेंट नहीं कर पाया जिस पर भरोसा कर सकता, तो क्या हुआ, आरबीआई ने इसकी जो बैंक की गवर्निंग बॉडी है इसको भी भंग कर दिया। पहले फाउंडर को हटाने का आदेश दिया, हटना पड़ा, फिर यस बैंक की जो गवर्निंग बॉडी है इसको भी भंग कर दिया और भंग करके एसबीआई के पूर्व जो है कि deputy managing director Prashant Kumar को बैंक का प्रशासक बनाया गया। अब देखिए, ना सिर्फ प्रशासक बनाया गया है बल्कि अब इसमें जो है कि अन्य दूसरे माध्यमों से लोगों का जो पैसा फंसा हुआ है वह डूब ना जाए, उसके लिए दूसरे बैंकों को इसमें हिस्सेदारी खरीदने की बात भी सामने आई। तो कहा यह गया है आरबीआई के द्वारा, सरकार के द्वारा एक कंसोर्शियम बनाया गया है। इसका मतलब होता है कि जो यस बैंक में क्या करेंगे, निवेश करेंगे, क्योंकि यस बैंक की तो हालत पहले से ही खराब है, उसकी गवर्निंग बॉडी को भंग कर दिया गया है, प्रशांत कुमार को जिम्मेदारी दी गई है। तो अब क्या कर रहे हैं, एसबीआई, एलआईसी और कुछ निजी निवेशक मिलकर यस बैंक के कुछ हिस्सेदारी खरीद कर इसको फिर से पटरी पर लाने का प्रयास कर रहे हैं। तो एक कंसोर्शियम बनाया गया है जिसको एसबीआई लीड कर रहा है। जल्द ही एसबीआई और एलआईसी मिलकर इसकी 49% हिस्सेदारी खरीद सकती है। अभी 3 बजे का जो अपडेट है वह है एसबीआई बोर्ड ने यस बैंक की 49% अधिग्रहण अर्थात उसकी हिस्सेदारी को खरीदने की मंजूरी दे दी। हालांकि एसबीआई बोर्ड जो है कि खुद तो यह कर रहा है कि यस बैंक को बचाने का प्रयास कर रहा है, लेकिन कुछ समीक्षक यस जो है कि इस एसबीआई बैंक के इस निर्णय से खुश नहीं है। उनका कहना है एस जो कि एसबीआई बैंक है वो भी बहुत अच्छी तरह से नहीं काम कर, उसके ऊपर भी एनपीए का दबाव है और अगर वह अच्छा रन कर रहा है तो किसी खराब बैंक में अपनी हिस्सेदारी खरीद कर वह अपने बैंक के परफॉर्मेंस को भी खराब कर सकता है। लेकिन खुल कुल मिलाकर अभी लोगों का पैसा ना डूबे, यह प्राथमिक जिम्मेदारी है। इसीलिए कल वित्त मंत्री सामने आए, उन्होंने कहा किसी का पैसा नहीं डूबेगा। S B I, L I C सभी लोग प्रयास कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी जो है कि अभी जो पचास हज़ार की लिमिट लगाई गई है उसको बढ़ा दिया जाए, और ये तभी होगा जब क्या किया जाए, येस बैंक का पूरा गवर्निंग बॉडी को सही से डील किया जाए। तो एस बी आई इसमें जो है कि लगभग 49% हिस्सेदारी हो सकता है खुद भी और एल आई सी के साथ मिलकर कर सकती है। अगर जिन लोगों का पैसा फंस गया है तो आपको पता है आपके यहाँ एक जो है कि नियम है, deposit insurance and credit credit guarantee corporation act 1961। इसके तहत अगर किसी भी खाता, जो मान लीजिए किसी व्यक्ति ने पैसा जमा किए हैं और उसके पैसे बहुत ज़्यादा हैं, मान लीजिए उसने 1 करोड़ रुपए जमा किया है, तो अगर कम जो है कि बैंक डूब जाता है तो इस व्यक्ति को सिर्फ और सिर्फ 5 लाख रुपए मिलेंगे। अभी तक यह रकम इस बार के बजट से पहले 1 लाख रुपए की गारंटी मिलती थी, अर्थात आपने कितना भी जमा कर रखा हो अगर बैंक डूब जाता है तो सिर्फ आपको 1 लाख रुपए मिलता। इसी बार के बजट में इसको 5 लाख कर दिया गया है। तो अगर यह सभी प्रयास जो एसबीआई कर रही है, जो आरबीआई कर रहा है, जो एलआईसी कर रहा है या जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर कर रहे हैं, ये सभी फेल भी हो जाते हैं तो प्रत्येक व्यक्ति जिसका 5 लाख रुपए से ज़्यादा रकम जो है कि उसमें है उनको 5 लाख मिलेगा, और जिनका 5 लाख से कम नहीं है तो उनका प्रयास होगा कि उनकी पूरी रकम लौटा दी जाए। लेकिन कल्पना करिए जिन लोगों ने करोड़ों रुपए जमा कर रखे होंगे उनको अगर बैंक डूब जाता है तो सिर्फ 5 लाख रुपए मिले। इसीलिए लोगों की चिंताएं भी हैं। कुल मिलाकर इस तरह की ये इन चीज़ों से अभी यह पता चल रहा है कि अभी येस बैंक के लिए काफ़ी चुनौतियां हैं। अभी लगभग 2450 करोड़ रुपए का निवेश जो है कि एसबीआई येस बैंक में अभी करेगा और बाकी समय-समय पर करता रहेगा। जैसा कि आपको पता है बैंक खाता धारकों को यह निर्देश दिया गया है कि वह अधिकतम पचास हज़ार रुपये का ही निकाल सकते हैं एक माह में। अगर किसी व्यक्ति की ईएमआई, एसआईपी या इंश्योरेंस की कीमत पचास हज़ार से ज़्यादा उस अकाउंट से कटता है तो वह बाउंस हो जाएगा। और आपको पता है ईएमआई और जो है कि एसआईपी या किसी भी प्रकार का जो आपका पैसा कटता है अगर वह नहीं कट पाता, बाउंस होता है, तो इससे आपका क्रेडिट स्कोर ख़राब होता है, आपका सिबिल स्कोर ख़राब होता है, कई प्रकार की और चुनौतियां आती हैं। तो देखिए बैंक कैसे निपटता है देखना होगा। इलाज, शादी और शिक्षा के लिए 5 लाख रुपए तक की निकासी की लिमिट रखी गई है और ये पूरा जो अभी यह रेगुलेशन है यह 5 मार्च से 3 अप्रैल तक रखा जाएगा। और इस बीच जिन लोगों को सिर्फ पचास हज़ार रुपये ही, जिनके यहाँ कोई शादी नहीं है, किसी एजुकेशन में वह नहीं दिखा सकते कि उनको देना है, ऐसा नहीं कहेंगे कि हमको एजुकेशन के लिए दे दीजिए, हमें घर पे किताबें खरीद के लानी है, बिटिया के एडमिशन कराना, पूरा डॉक्यूमेंट के साथ आपको जाना होगा, तो उनके लिए कितनी बड़ी चुनौती है। राणा कपूर जो इसके फाउंडर रहे हैं उनके खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी किया गया, लेकिन राणा कपूर खुद जो है कि प्रस्तुत हुए और उन्होंने ईडी के सामने जो है कि अपनी बात रखी है। ईडी की टीम उनसे पूछताछ कर रही है। आने वाले समय में देखेंगे क्या क्या अपडेट है। अब थोड़ा सा समझिए।
कि एक जो बैंक है यह किस तरह से इकोनॉमी में भूमिका निभाता है। लोग बैंक के पास किस भरोसे में आते हैं कि हम इसमें क्या करेंगे, पैसा अपना जमा करेंगे, और पैसा जमा इसलिए करेंगे कि जब ज़रूरत पड़े हम निकाल सकें। और ये बैंक क्या करता है, जो जमा पैसे हैं उन सबको क्या करता है, लोन के रूप में देता है। तो अब देखिए, जिसके पास सरप्लस है वो जमा कर रहा है, जिसको ज़रूरत है वो लोन ले रहा है, और इन्हीं दो चीज़ों से अर्थव्यवस्थाएं चलती हैं। अगर सोचिए लोग बैंकों में पैसा जमा ना करें, घर में रखें, तो हर व्यक्ति के पास जो पैसा वो अपने हिसाब से यूज कर सकता है या पड़ा रहेगा, तो क्या अर्थव्यवस्था चल पाएगी? और जब लोगों को लोन की ज़रूरत हो, लोन ना मिल पाए, अर्थात उनके पास जो पैसा सिर्फ उसी से निवेश कर सकते हैं, तो क्या अर्थव्यवस्था चल पाई? नहीं चल पाई। अभी कुछ समय पहले पीएमसी जो है कि बैंक हमारे यहाँ दिवालियेपन की कगार पर पहुंचा, हमने उसको किसी तरह से हैंडल किया। अब यस बैंक है, और आपको जानकारी दे दूं कि इंडिया के अधिकांश बैंक जो है कि एनपीए के कर्ज के बोझ के तले दबे हुए हैं, और इसी कारण आपने सुना होगा कि बहुत से बैंकों का विलय करके बड़े-बड़े बैंक बनाए जा रहे हैं। लेकिन आने वाले समय में ये बैंकिंग सेक्टर में जो हमारी चुनौतियां हैं, अगर हम नहीं निपटते तो ये हमारी अर्थव्यवस्था पे काफ़ी भारी पड़ जाए। आइए हम बात करते हैं दूसरी रिपोर्ट जो खबर पर, वह है freedom in the world 2020 report. 1941 में एक फ्रीडम हाउस नाम का एक अमेरिकी संस्था बना और इसका मोटो था लोकतंत्र को समर्थन करना या उसका प्रोत्साहन करना। लोकतंत्र, जी हाँ, वही लोकतंत्र जो हमारे यहाँ आपका एक मूल्य है, एक विचारधारा है और इस साथ ही साथ एक जीवन शैली का भाग है। इसका जो मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी में है। जब द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिका जो है कि इसमें युद्ध में कूदा तो यह प्रचारित किया गया कि डेमोक्रेसी को बचाने के लिए कूद रहा, और डेमोक्रेसी को इसलिए क्योंकि आपने फांसीवाद, नाजीवाद जैसे कुछ अपने जो कि मूल्य देखे थे इटली और जर्मनी में, वहाँ पे काफ़ी कट्टरता थी, किसी भी धर्म के आधार पर लोगों को मारा जा सकता था, कई प्रकार की कुछ लोग स्वतंत्रता बहुत ज़्यादा थी, कुछ को बिल्कुल नहीं थी। अर्थात जो एक फंडामेंटल वैल्यूज होते हैं लोगों के, सबके अधिकार के, सबके समान अधिकार के, यह मूल्य नहीं थे। और इसी बीच जो है कि क्या हो रहा है, इसकी स्थापना हो रही है। और स्थापना करके यह संस्था क्या कर रही है कि डेमोक्रेसी के मूल्यों को प्रचारित प्रसारित कर रही है। यह एक एनजीओ के रूप में कार्य करती है और यह क्या करती है, लोकतंत्र, राजनीति, स्वतंत्रता, मानवाधिकार संबंधित टॉपिक पर रिसर्च करने वाला एक थिंक टैंक है। थिंक टैंक का मतलब होता है कि जो अपने विचार प्रस्तुत करता है, चीज़ों को ओवरव्यू करता है और कहता है कि इसमें हमें खामियां दिखाई देती हैं, हमें ये चुनौतियां दे। तो इस प्रकार यह एक एनजीओ के रूप में। लेकिन 1940 में स्थापना हुआ। इसकी रिपोर्ट्स को पूरी दुनिया स्वीकार करती है, काफ़ी पॉपुलर रिपोर्ट्स है। यह संस्था न सिर्फ जो है कि रिसर्च करती है, बस विश्लेषण, वकालत और कार्रवाई के संयोजन, संयोजन के माध्यम से स्वतंत्रता और उनके मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए उत्प्रेरक का अर्थात स्टिमुलेट का भी काम करती है। अर्थात ये बताती है कि किस प्रकार की कार्रवाइयों से, किस प्रकार के नियमों से हम स्वतंत्रता जैसे मूल्यों को बढ़ावा दे सकते हैं। यह जो नाम है इनके प्रारंभ में जो इनके चेयरपर्सन रहे हैं उनके नाम है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप याद कर लीजिएगा। हाल ही में इसने एक रिपोर्ट दी है जिसका नाम है फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2020 रिपोर्ट्स, और इसी में क्या किया गया है, 15 क्षेत्रों में अर्थात 15 एरिया में एक सौ पंचानवे देशों में स्वतंत्रता की स्थिति का मूल्यांकन किया गया है। स्वतंत्रता का मतलब है कि जैसे डेमोक्रेसी होता है तो डेमोक्रेसी में क्या होता है, सबके मूल्य समान है, सब लोग एक प्रकार से स्वतंत्र, सब लोग एक प्रकार के कानूनों के अधीन है, किसी को विशेष अधिकार नहीं है और किसी के साथ पक्षपात नहीं होता, किसी के साथ भेदभाव नहीं होता। और इन्हीं के आधारों पर क्या किया गया, रिपोर्ट तैयार किया गया। रिपोर्ट में नागरिक स्वतंत्रता और राजनीतिक अधिकार जैसे मूल्यों को शामिल किया गया है। अर्थात जहां पर नागरिक स्वतंत्रता ज़्यादा होगी वह देश क्या होगा, अच्छा होगा। जहां पर राजनीतिक अधिकार लोगों को ज़्यादा मिले होंगे वह देश क्या होगा, अच्छा होगा। नागरिक स्वतंत्रता के लिए इन दोनों आधारों को कुछ अंक दिए गए हैं। जैसे नागरिक स्वतंत्रता को दिए गए हैं 0 से लेकर 60 अंक, और जो है कि राजनीतिक जो अधिकार हैं, जो स्वतंत्रता है, इनको लिया दिया गया है 0 से लेकर 40 तक। अर्थात टोटल 100 मार्क्स हैं। इसमें से कोई देश मैक्सिमम 60 प्राप्त कर सकता है, इसमें से मैक्सिमम 40 कर सकता है, 0 मिनिमम है। और इसके बीच का अगर वहाँ पे कंडीशन खराब होती है तो इसके बीच का जो उसका परफॉर्मेंस है उसके आधार पर क्या किया जाएगा, रैंकिंग दिया जाएगा। वर्तमान में कितने दिनों, कितने देशों को दिया गया, एक सौ पंचानवे देशों को दिया गया। और ये क्या चेक करती है कि यह देखती है कि लोकतांत्रिक मूल्य कैसे हैं, स्वतंत्रता का वहां पर क्या रूप दिखाई देता है, लोग कितने स्वतंत्र हैं या नहीं हैं। और इन्हीं के आधार पर देशों को तीन कैटेगरी में यह डिवाइड करती है। तो तीन कैटेगरी कौन से हैं, एक स्वतंत्र, दूसरा आंशिक रूप से स्वतंत्र और तीसरा स्वतंत्र नहीं। अर्थात देशों को जो एक सौ पंचानवे देश हैं या तो स्वतंत्र के अंतर्गत रखा जाएगा या आंशिक स्वतंत्र या स्वतंत्र नहीं, जैसे तीन कैटेगरी में रखा जाएगा। भारत को जो रखा गया है दुनिया के स्वतंत्र देशों की सूची में रखा गया है, अर्थात कंडीशन अभी ठीक ठाक है, हम जो है कि स्वतंत्रता के मूल्यों को मानते हैं। हमारा तो मानना यह है कि क्या है, हम दुनिया के सबसे अच्छे डेमोक्रेसी वाले देश हैं। लेकिन देखिए ये रिपोर्ट्स क्या कहती है, भारत को सेनेगल और तिमोर लेस्टे के साथ एट्टी थर्ड जो है कि पोजीशन, तिरासवां स्थान रखा गया है, अर्थात हम पहले दूसरे स्थान पर नहीं हैं। और भारत को किस कैटेगरी में रखा गया इन तीन कैटेगरियों में से, स्वतंत्र, आंशिक रूप से स्वतंत्र और स्वतंत्र नहीं में, स्वतंत्र वाले में रखा गया है। पिछले, जो भारत की जो पिछला साल का जो रिपोर्ट आई थी उसमें भारत को मिले थे 75 अंक मिले थे, इस बार जो है मिले हैं इकहत्तर अंक, और इस तरह से हमें चार अंकों का नुकसान हुआ है। और चार अंकों के नुकसान के हिसाब से भारत की रैंकिंग क्या हुई है, खराब रखी गई। स्वतंत्र वर्ग में जिन देशों को रखा गया है उसमें भारत भी है, और भारत में, भारत में क्या है, भारत को जो रखा गया है वह केवल ट्यूनीशिया को भारत से कम अंक मिला है, बाकी जितने इसमें देश रखे हैं सब क्या है, इससे ऊपर है। आप समझ सकते हैं हम सबसे ऊपर से तो नहीं है, लेकिन क्या है, जो स्वतंत्र देशों की कैटेगरी है उसमें केवल ट्यूनीशिया को भारत से जो है कि आ, क्या किया गया है, कम करके दिखाया गया। भारत को नागरिक स्वतंत्रता जिसमें कि हम कितना देते हैं, जीरो से लेकर सिक्सटी अंक आ, हमको मिलने होते हैं, उसमें से केवल सैंतीस अंक मिले हैं। और जो राजनीतिक अधिकार जो मिलने होते हैं जीरो से लेकर चालीस, इन चालीस अंकों में से हमें चौंतीस, लेकिन सबसे ज़्यादा जो नागरिक स्वतंत्रता वाला यह बिंदु है इसमें कमी आई है। हमको देखिए, हमको मिल सकता था सत्तावन भी मिल सकता था, उनसठ भी मिल सकता था, साठ भी मिल सकता था, लेकिन हमें कितना केवल प्राप्त हुआ है, सैंतीस और थर्टी सेवन। इससे क्या पलता है, चलता है कि हमारे यहाँ इस संस्था के हिसाब से नागरिक स्वतंत्रता कम प्राप्त होती है। दरअसल ये करती क्या है कि ये जब भी किसी को अंक देती है तो इसका उद्देश्य होता है 1948 में जो संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा अपनाई गई मानवाधिकार सार्वभौमिक घोषणा है उसको यह आधार बनाती है। अर्थात किसी देश को कितने अंक मिलना चाहिए नागरिक स्वतंत्रता में और राजनीतिक अधिकार में, यह किसके आधार पर परीक्षण करती है। यह कहती है कि जो 1948 में संयुक्त राष्ट्र की स्थापना के बाद एक जो घोषणा पत्र आया कि लोगों को कितने अधिकार होने चाहिए, कौन-कौन सी नागरिक स्वतंत्रताएं होना चाहिए, कौन-कौन से राजनीतिक अधिकार होने चाहिए, उनके आधार पर सभी देशों का परीक्षण करके क्या करती है, रिपोर्ट करती है। चुनावी प्रक्रिया, बहुलवाद, भागीदारी, राजनीतिक अधिकार इसके प्रमुख आधार होते हैं जो सार्वभौमिक घोषणा के मूल्यों को आगे बढ़ाते हैं। अर्थात चुनावी प्रक्रिया जितनी पारदर्शी होती, जितना बहुलवाद को हम बढ़ावा देंगे, जितनी सभी लोगों की अधिक भागीदारी होगी, राजनीतिक अधिकार जितने अधिक अधिक लोगों को प्राप्त होगा, वही तो क्या है हमारा जो सार्वभौमिक घोषणा पत्र 1948 का यूनाइटेड नेशन का है, उसी के मूल्यों को तो हम आगे बढ़ाएंगे। अब देखिए भारत की जो रैंकिंग खराब हुई है उसमें अनुच्छेद 370 में परिवर्तन और उसके कारण विश्व में सबसे बड़े इंट-, इंटरनेशन आपका इंटरनेट का जो शटडाउन आया है, यहाँ पर इसको करेक्ट कर लीजिए, इंटरनेट शटडाउन तथा सीए विरोध, सीए का विरोध का मतलब है सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट का जो विरोध हो रहा है और उस विरोध को निपटने के लिए जो कार्रवाई सरकार के द्वारा की जा रही है, इसको इस हमारी जो रैंकिंग में कमी आई इसके पीछे का प्रमुख कारण माना गया। अर्थात जो हमने अभी कुछ समय पहले तक, अभी भी ये देखिए तो पूरी तरह से इंटरनेट शटडाउन जो है कि हमें जो है कि आपके जम्मू कश्मीर में ख़त्म नहीं हुआ है। तो लंबे समय से इंटरनेट जो शटडाउन की कंडीशन है या सीए को लेकर पूरे देश में जो विरोध हुए, उन विरोध प्रदर्शनों से निपटने के लिए जो कार्रवाई की गई उसको आधार बनाकर हमको क्या किया गया, हमारी रैंकिंग कम की गई। रिपोर्ट यह मानती कि इन गतिविधियों से भारत में विधि का शासन, धर्मनिरपेक्ष जैसे मूल्यों को खतरा उत्पन्न हुआ है। आप समझ सकते हैं कि यह जो है कि क्या कह रहे हैं, विधि का शासन अर्थात जो कि किसी भी डेमोक्रेसी का आधार है वह दिखाई नहीं देता। धर्मनिरपेक्ष जो सेकुलर स्टेट है, चूंकि डेमोक्रेसी में क्या सभी के अधिकारों को मान्यता दी जाएगी, उसको यह सही नहीं मानती और उसके आधार पर क्या किया गया है, भारत की रैंकिंग को कम किया गया। भारत का ये भी रिपोर्ट्स का ये भी मानना है कि भारत सरकार की बहुलता और विविधता तथा व्यक्तिगत अधिकार अधिकारों के संरक्षण करने की जो अपनी पूरी पद प्रतिबद्धता रही है उसका पूरी तरह से पालन नहीं किया जा रहा है। अर्थात हर सरकार को बहुलता को, जैसा कि मैंने बताया, बढ़ावा देना चाहिए, विविधता को कंजर्व करना चाहिए और व्यक्तिगत आधारों अधिकारों को जितना अधिक स्वतंत्रता दे सकते हैं देना चाहिए। भारत सरकार ऐसा नहीं कर रही, या मैं नहीं कह रहा, ये रिपोर्ट कह रही है इसका मानना। और इस तरह से इसने कहा ये जो सभी चीज़ें हैं इससे कोई कहीं पर स्वस्थ लोकतंत्र लंबे समय तक नहीं टिक सकता और यही चुनौती नजर आ रही है। रिपोर्ट में भारत के द्वारा लोकतांत्रिक कार्यों को महत्व देने की जो परंपरा का भी जिक्र है, अर्थात लोकतंत्र के मूल्यों के दृष्टिकोण से भारत अग्रणी देशों में शामिल रहा है, लेकिन अब वह खुद जो है कि क्या है, कटघरे में खड़ा है और कटघरे में खड़ा करने के लिए आधार इस रिपोर्ट ने जो बनाया है वह इंटरनेट शटडाउन, सीए को लेकर विरोध प्रदर्शन पर हुई कार्रवाई और अन्य चीज़ों को, और इस तरह से उसको लग रहा है कि यहाँ पे व्यक्तिगत अधिकारों में कटौती हो रही है। आपको पता है चीन में उइगर समुदाय और अन्य मुस्लिम समुदायों के खिलाफ चीन जिस तरह से आलोचना होती रही और खुद को वो अलग करता रहा है, ठीक भारत के ऊपर यह आरोप लगाया गया है इस रिपोर्ट के माध्यम से भारत अपनी हिंदू राष्ट्रवादी नीतियों की आलोचना को दृढ़ता से खारिज तो कर रहा है, लेकिन हिंदू राष्ट्रवादी नीतियों को बढ़ावा दे रहा है। यहाँ पे धर्मनिरपेक्षता या माइनॉरिटीज के अधिकारों में कटौती हो रही है, ये रिपोर्ट यह कहना चाहता है। रिपोर्ट के अनुसार भारत में न सिर्फ लोगों के, माइनॉरिटीज के, बल्कि पत्रकारों, शिक्षाविदों, अन्य लोगों के भी उत्पीड़न और धमकी का सामना करना पड़ रहा है। तो इनका कहना है कि जब पत्रकार, जबकि मीडिया जो कि फोर स्तंभ है, हमारे पिलर है डेमोक्रेसी का, जो हमारे यहाँ के एजु, एजुकेटर हैं, टीचर हैं, तो साथ ही साथ जो अन्य प्रसिद्ध लोग हैं जो कि हमारे सोसाइटी को एक दिशा निर्देश देते हैं, इनको खुद जो है कि उत्पीड़न और धमकी का सामना करना पड़ रहा है। इसके कारण जो है कि भारत की रैंकिंग को क्या किया गया है, कम किया गया। आप समझ सकते हैं।
यह जो है पूरा जो घटनाक्रम है इसके केंद्र में क्या है, अधिकारों की बात है, और वह है नागरिक अधिकार कितने मिले हैं, राजनीतिक अधिकार कितने मिले हैं या नहीं। तो इस पूरी प्रक्रिया में यह जो पूरा मत था ये किसका था, संस्था का। ये हमारा मत नहीं है, जो संस्था ने कहा है, जटिल भाषा है, हमने उसको आसान करके समझाने का प्रयास किया है। तो स्टूडेंट आज के लिए इतना ही, thank you so much.